क्या आप जानते हैं कि गहरी नींद आपके दिमाग की सेहत पर गहरा असर डालती है? सही नींद न मिलने से दिमाग की विकास प्रक्रिया रुक सकती है, जिससे schizophrenia जैसी गंभीर बीमारियां हो सकती है। आज हम जानेंगे कैसे गहरी नींद आपके मानसिक स्वास्थ्य को बदल सकती है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में जहां हम नींद का रिलेशनशिप समझेंगे विथ schizophrenia. अगर आपने कायदे से नींद नहीं ली तो आपके ब्रेन में कुछ ऐसी चीज़ें नहीं होंगी जिसकी वजह से schizophrenia होने के पूरे चांसेस हैं। schizophrenia मतलब एक तरह का ऐसा पागलपन जिसमें आप आवाज़ें सुनते हैं, आपको ऐसे लोग दिखाई देते हैं जो हैं नहीं, ऐसी चीज़ें देख पाते हैं, ऐसे घर देख पाते हैं जो नहीं हैं। schizophrenia बहुत गंदी बीमारी है। तो हम लोग इसको पढ़ रहे हैं इस किताब में से, जिसका नाम है why we sleep, और इस चैप्टर का नाम है changes in sleep across life span. हमारी ज़िंदगी में Sleep कैसे धीमे धीमे बदलती है। मैथ्यू वॉकर इसके ऑथर हैं, वो बोल रहे हैं एक बहुत कमाल का बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट हुआ है फेनबर्ग द्वारा। उसको ढेर सारे बच्चों में और एडोलेसेंस में एक्सपेरिमेंट किया गया है, जिसमें ध्यान से सुनिएगा, डीप Sleep, गहरी नींद, आप जो नींद लेते हैं, जो फ़ोन बगल में रखते हैं, वो गहरी नींद नहीं है। मैंने आज वही किया और तीन फ़ोन है मेरे पास, तीनों का मैंने साइलेंट करना भूल गया। दोपहर को मैं सो रहा था, एक वाइब्रेशन पे था, दो साइलेंट कर लिया था, जबकि मुझे बड़ी मम्मी ने फ़ोन पर कहा था, मैसेज करके कहा था कि अगर तुम सोने आ रहे हो तो तीनों को साइलेंट कर लेना। मैं भूल गया। दस या बारह मिनट की नींद के बाद में पापा का मैसेज आया, खाली मैसेज आया, फ़ोन भी नहीं आया, मेरी नींद खुल गई। तो ये डीप Sleep नहीं है, जिसमें आपकी नींद बहुत आसानी से खुल जाती है, वो डीप Sleep, गहरी Sleep नहीं है। और अगर आपकी डीप Sleep नहीं होती है तो आपका ब्रेन मैच्योर नहीं होता है। अभी आप लोगों को लगता होगा ब्रेन मैच्योर होना कोई बड़ी चीज़ नहीं है, बहुत आराम आम चीज़ है, बट सुनिए, आपके और मेरे ब्रेन में और मेरे और किसी और रमन महर्षि जैसे ब्रेन में बहुत बड़ा डिफरेंस है ब्रेन मैच्योरेशन का। कैसे होता है ब्रेन मैच्योरेशन? एक खास तरीका है, उसको बोलते हैं न्यूरल प्रूनिंग। हमारे अनुज कराते हैं खेत में रेगुलर बेसिस पे प्रूनिंग, उसको अंग्रेजी में बोलते हैं प्रूनिंग। जुताई तो खोदते हैं, प्रूनिंग को क्या बोलते हैं? प्रूनिंग क्या होती है?
छटाई।
जब आप खेत में कोई खास फसल उगाना चाहते हैं किसी लाइन में, उसके बगल में झाड़ उग गई है, उस झाड़ को हटाते हैं, उसको हिंदी में क्या कहेंगे?
साफ सफाई जो कहेंगे। लेकिन अंग्रेजी में गार्डनिंग में एकदम साफ चीज़ कही जाती है। बल्कि मैंने उसके साथ एक वीडियो बनाया था आदित्य के साथ, बड़ी कमाल की चीज़ बता रहा था बता रहा था जब हम लोग अमरूद का फल उगाते हैं, अमरूद, तो अगर एक साथ दो अमरूद उग रहे हैं तो एक को काट के फेंक देते हैं वो, तभी वो दूसरा वाला बड़ा होगा। ये नई चीज़ मुझे पता चली। अगर आप एक बड़ा फूल चाहते हैं और उस डंठल पे तीन छोटे छोटे फूल आ रहे हैं, दो को काट दो, एक बड़ा फूल आ जाएगा। तो वो नरिशमेंट जो खाना पीना जो है वो सीधे एक को मिलेगा। और वहीं पर मुझे उसने दिखाया किस तरह से अमरूद के पेड़ में ही वो जो आप लोग देखते हैं वो थर्मोकॉल का कवर, उसी में लगा देते हैं वो लोग।
ओह।
मैंने उसकी वीडियो बनाई, दिखाऊंगा आप लोगों को। करीब बीस एकड़ का फार्म है उसका। तो ये तो पेड़ की प्रूनिंग होती है। ऐसे ही हमारे ब्रेन में न्यूरॉन्स जो डेवलप हो रहे हैं उसकी प्रूनिंग की जाती है, कटाई छटाई की जाती है। और ये कब होता है? सोते समय, और वो भी डीप स्लीप के समय होता है। डॉक्टर माइकल कहते हैं ऐसा भी हो सकता है कि हमारा ब्रेन जब मैच्योर हो रहा है और जिस समय हम सो रहे हैं, वो ऐसा भी हो सकता है दोनों चीज़ें एक्सीडेंटली एक साथ हो रही हैं, एक दूसरे की वजह से नहीं हो रही हैं, ऐसा भी हो सकता है। इसके पीछे एक स्टडी हुई। इस एक्सपेरिमेंट में कुछ चूहों को लिया गया और कुछ बिल्लियों को लिया गया, और उनकी उम्र ठीक वैसी ली गई जैसी आपकी एडोलेसेंस में होती है, बारह पंद्रह साल, बीस साल, बाईस साल। मैं आप लोगों को भी एडोलेसेंस में रखूंगा। फिर क्या किया गया, इन चूहों को और बिल्लियों को नींद नहीं दिया। उस यंग एज में, जिस उम्र में बारह पंद्रह साल बीस साल की उम्र है, उसमें उनको स्लीप डिप्रिवेशन कर लिया, नींद नहीं दी। और इस प्रोसेस में उनके ब्रेन की कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी बताइए ब्रेन की कनेक्टिविटी क्या होती है। यहाँ पर ऊपर इंटरनेट लगा हुआ है, बगल वाली बिल्डिंग में लगाया, उससे आगे कनेक्टिविटी की, उससे बीएसएनएल के ऑफिस में लगाया, जियो के फाइबर से लगाया। ये ब्रेन की कनेक्टिविटी ऐसे ही एक दूसरे के साथ होती जाती है। लेकिन पता है ये जो ब्रेन की कनेक्टिविटी है, ये बहुत बचपन में जब ब्रेन बनता है तब बहुत भरी होती है, बहुत ज़्यादा भरी होती है। धीमे धीमे जब हम सोना शुरू कर देते हैं एडोलेसेंस में, तो उसकी कटाई छटाई होती है। इसलिए एक बच्चा, छोटा बच्चा, उसको बोलो बैठने के लिए एक जगह पर, वो दस सेकंड बैठेगा, उसके बाद कुछ और करना शुरू कर देगा। क्यों? क्योंकि उसके ब्रेन के न्यूरॉन्स इतने भरे हैं बिजली से कि वो एक चीज़ को देखता है, बगल में उससे ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ दिखती है, फिर कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ दिखती है, फिर दिखता है अरे वो वो आदमी घर से छोड़ के बाहर जा रहा है, मुझे उसकी गोद में जाना है। उसके पास जाता है, तब तक से दूसरा आदमी दिखाई देता है, वो चीखता है, रोता है, चिल्लाता है, क्योंकि उसके ब्रेन में ऐसे बिजली चमक रही है, ढेर सारी बिजली चमक रही है, उसको पता नहीं क्या करना चाहिए। फिर धीमे धीमे जब वो सोता है एडोलेसेंस में, तब कटाई छटाई होती है, उसको पता चलता है बॉस वो बाहर जा रहा है लेकिन वो ले नहीं जाएगा मुझको, और बाहर जाने से शायद मेरा फ़ायदा भी नहीं होगा, मुझे आराम ही करना चाहिए। लेकिन उसमें भी एक टीनेजर होता है, एडोलेसेंट, बोलता है नहीं यार अभी जा कर के मोबाइल देखूंगा मज़ा आ जाएगा। उसको पता ही नहीं है मोबाइल देखते देखते मेरा दिमाग खराब हो जाएगा। प्रूनिंग नहीं होती, कटाई छटाई नहीं होती,
अच्छा अगर मैं फ़ोन चलाता हूँ
तो आप सो नहीं रहे।
अभी इस एज में इस एज में भी प्रूनिंग चाहिए मुझे। मैं तो जैसे रात को
दो चीज़ें होती हैं, एक आरईएम Sleep, एक एनआरईएम Sleep. आरईएम में सपने देखते हैं, उसमें सही न्यूरॉन्स बनते हैं, और एनआरईएम में आपकी प्रूनिंग होती है जो नहीं चाहिए।
हम्म।
अब मान लीजिए आपने कोई ऐसा वीडियो देख लिया या कोई ऐसी बात आपने सोच ली जो बड़ी डरावनी है। अभी आज मेरी एक भाई साहब से बात हुई, आप ही की तरह हैं, जॉब करते हैं, ओशो को खूब सुनते हो, बहुत, मतलब वो madly in love with Osho हैं। अब तीन चीज़ें उनकी प्रॉब्लम हो गई हैं। ओशो तो स्पिरिचुअल गुरु हैं,
हम्म।
स्पिरिचुअल लोग कैसे होते हैं? डिटैच्ड, उनका मोह माया से कोई ताल्लुक नहीं होता, इनका भी नहीं है, काम में मन नहीं लगता।
हम्म। मेरा भी मन नहीं लगता।
अच्छा, इसके साथ साथ शादी, शादी नहीं करना है, इसके साथ साथ किसी भी चीज़ में मन नहीं लगता है, ध्यान में भी मन नहीं लगता।
फ़ोन चलाने में
मैंने उनको बताया भैया तुम डिप्रेस्ड हो, क्योंकि जो न्यूरॉन्स के कनेक्शन जहां चाहिए थे वहां पहले थे, उसके बाद पता चला अब तुमने ओशो को पढ़ लिया, उसने बता दिया, अभी भी वही थॉट चल रहे हैं।
गलत जगह हो गई।
उनसे सबसे पहला सेंटेंस उन्होंने बोला, सर मुझे ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम है, और लास्ट में तो उसने इतनी खतरनाक बात बोली, सर मुझे सुसाइडल थॉट्स आ रहे हैं। पता है जब ब्रेन में सुसाइड का थॉट आता है तो कैसे आता है? ओशो ने कहा था, ये चीज़ ओशो के मुंह से मैंने सुनी है कि हर आदमी का अधिकार है खुद को मारने का, पैदा करने का अधिकार नहीं आता उसके पास, क्योंकि वो माँ बाप देते हैं, खुद को मारने का अधिकार तो हमारे पास है। एक फिलोसोफर की तरह सोचता है, फ्रेडरिक नीत्शे या जो बड़े बड़े नाम आते हैं आपके पास, आपका दिमाग बोलेगा इन्होंने सुसाइड किया है, मुझे भी करना चाहिए।
ये लैक ऑफ प्रूनिंग है, ये कटाई छटाई होनी चाहिए दिमाग में। ये थॉट जब भी चले उसको दिमाग पहचान करके काटना चाहिए, लेकिन थॉट थॉट को नहीं काटता है, Sleep थॉट को काटता है। आपने किताब पढ़ लिया, पढ़ लिया, पढ़ लिया, अब दिमाग जब तक जग रहे हैं उसी थॉट में घूमता रहेगा, घूमता रहेगा, घूमता रहेगा, घूमता रहेगा। उसको चाहिए प्रूनिंग। जब तक आप जिंदा हैं तब तक जो अननेसेसरी थॉट्स हैं उसको प्रूनिंग चाहिए न्यूरॉन्स को, और जो नेसेसरी न्यूरॉन्स हैं वहां पर और एक्स्ट्रा न्यूरॉन्स चाहिए। मैंने अभी एक नई चीज डिस्कवर की यूट्यूब में, पिछले हफ्ते नहीं, हाँ पिछले हफ्ते मैंने एक वीडियो देखा था जिसमें बताया गया कि मिस्टर बीस्ट अपने इंट्रोडक्शन कैसे बनाते हैं। उसी चैनल का दोबारा एक वीडियो आया कि कैसे यूट्यूब पर एल्गोरिदम इंट्रोडक्शन को बनाता है। सेम बातें उसने दोबारा कही। मुझे बड़ी खुशी हुई क्योंकि मुझे वही थॉट दोबारा चाहिए थे, भूल गया था मैं। गौतम बुद्ध एक ही बात को तीन तीन चार चार बार बोलते थे, क्योंकि जहां पर आपको न्यूरॉन्स चाहिए वहां एक्स्ट्रा न्यूरॉन्स चाहिए, और जहां नहीं चाहिए वहां बिल्कुल नहीं चाहिए। वो है ब्रेन का मैच्योरेशन। एक गौतम बुद्ध आराम से बैठ सकते हैं, एक छोटा बच्चा बड़ा ब्रेन में एक्टिविटी होती है लेकिन बेचारा बैठ नहीं सकता, उसको भूख लगती है, बोल नहीं पाता, वो खाली चीखना जानता है, वो शांति से बैठ करके बोल नहीं पाता कि मुझे भूख लगी है खाना दे दो, क्योंकि वो ब्रेन में प्रूनिंग नहीं हुई है। और सबसे खतरे वाली चीज ये है कि अगर आपने कैफीन डाल दिया उन जुवेनाइल चूहों को, जो छोटे छोटे चूहे हैं, उनका डीप एनआरईएम Sleep, जो प्रूनिंग वाली Sleep है, वो डिस्टर्ब हो जाएगी। As a consequence delay numerous measures of brain maturation, इसकी वजह से ढेर सारा जो ब्रेन में मैच्योरेशन होना चाहिए वो डिले हो जाएगा। And development of social activity, और उसी की वजह से उसकी जो सोशल एक्टिविटी डेवलप होनी चाहिए वो नहीं होगी, इंडिपेंडेंट ग्रूमिंग नहीं होगी, and exploration of the environment नहीं होगा, measures of self motivated learning, और इसकी वजह से आप सेल्फ मोटिवेटेड लर्निंग नहीं करेंगे। कॉफ़ी लिटरल सेंस में जहर है। टेस्टी तो बहुत लगता है क्योंकि वो किक देता है जगने को, लेकिन वो आपके ब्रेन के मैच्योरेशन को रोकता है, आपकी सोशल एक्टिविटी को। अगर आपके मन में कभी आता हो ऐसा क्यों है यार, मैं किसी से दोस्ती करता हूं लेकिन बात नहीं कर पाता हूं, तो वो है लैक ऑफ सोशल एक्टिविटी। आपकी इंडिपेंडेंट ग्रूमिंग नहीं होती, आप अपने आसपास के एनवायरनमेंट को एक्सप्लोर नहीं कर पाते, सेल्फ मोटिवेटेड लर्निंग नहीं कर पाते अगर आप कैफीन के आदी हैं तो। मैंने आपको कहा था इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा schizophrenia का रिलेशनशिप। सुनिए, जब हमने Sleep के बारे में पढ़ना शुरू किया, ऑथर कहते हैं, तो पता चला डीप एनआरईएम Sleep का रिलेशनशिप है एक हेल्दी डेवलपमेंट ऑफ ब्रेन का। मतलब एक आदमी अगर कायदे से सोता है, डीप एनआरईएम Sleep लेता है, तो उसका ब्रेन अच्छे से डेवलप होगा, लेकिन अगर नहीं लेता है तो क्या होगा, वो भी हमको गलती से पता चल गया। बहुत से बड़े-बड़े साइकेट्रिक पागलपन के जो डिसऑर्डर्स हैं, सच एज schizophrenia, schizophrenia मतलब आवाज़ें सुनाई देना, लोग दिखाई देना, बाइपोलर डिसऑर्डर, बाइपोलर मतलब कभी बहुत खुश कभी बहुत दुखी, आप अपने आप को देखिएगा, मुझे कभी कभी ऐसा होता है, लेकिन अब मैं उसके बैलेंस में अपने आप को बैलेंस कर लेता हूँ एमआई के एमआई के जरिए। कभी कभी बहुत हाइपर होते हैं हम लोग, कभी कभी एकदम लो होते हैं, उसको बोलते हैं बाइपोलर डिसऑर्डर, और निकल नहीं पाते। इतना आप खुश होते हैं, एक भाई साहब को जानता हूँ, इतना खुश हो गए थे, उन्होंने अपनी जो सैलरी पाई थी पूरा अकाउंट में से निकाला, गिफ्ट कर दिया सबको, बांट दिया पूरा। और फिर जब लो हुए बोलते हैं अब मुझे जीने का कोई अधिकार नहीं है, मैं सुसाइड करना चाहता हूँ, और लिटरली लोग सुसाइड कर लेते हैं, बैलेंस खत्म हो जाता है। वो होता है मेजर डिप्रेशन होता है। अगर आप नींद सही से नहीं लेते हैं तो आपको मेजर डिप्रेशन होता है, attention deficit hyper activity disorder होता है, क्योंकि ये सारी की सारी बीमारियां बचपन से ही शुरू हो जाती हैं और एडोलेसेंस में बढ़ करके आगे चलती हैं और लोगों को होती हैं। कौन कौन सी बीमारी? Schizophrenia, bipolar disorder, major depression. अगर आपको हल्का फुल्का भी डिप्रेशन हो रहा है, इसका मतलब जान लो कि मैं ठीक से सो नहीं रहा हूं। और एडीएचडी। ऑथर कहते हैं इस किताब में हम लोग बहुत बार इस साइकेट्रिक बीमारियों के बारे में पढ़ेंगे, but schizophrenia deserve special mention at this juncture. लेकिन schizophrenia के बारे में एक खास चीज अभी बताना चाहेंगे। सैकड़ों यंग टीनेजर्स को लिया गया, 12 साल, 13 साल, 14 साल, 15 साल का, उनको ब्रेन स्कैन किया गया। इन बच्चों में से बहुत से बच्चे ऐसे थे जिनको schizophrenia बाद में हुआ। ये हमारा फ्रंटल लोब है। इस फ्रंटल लोब में हम दो चीजें कर पाते हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट, समझदारी से सोच पाना, दूसरा लॉजिकल थॉट्स, सही थॉट्स को कनेक्ट कर पाना। ये दोनों चीजें यहां पर प्रूनिंग नहीं होती, इसलिए ठीक से नहीं होता, और इन्हीं बच्चों को बाद में चल के schizophrenia होता है। बहुत सी अलग अलग स्टडीज हुई है जहां देखा गया है 2 से 3 गुना अगर आप कम सोते हैं, 2 to 3 fold sleep, NREM sleep का, तो आपको schizophrenia होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इन बच्चों में जिनको फ्यूचर में चल के schizophrenia होगा, उसमें एनआरईएम स्लीप का जो पैटर्न है वो नॉर्मल नहीं होता। इसलिए डॉक्टर दुआ जैसे साइकेट्रिस्ट हैं, हर एक बच्चे जो पागल होते हैं उनका एक ब्रेन, ब्रेन स्कैन करते हैं, हम लोग ईईजी स्कैन करते हैं सोते समय, जगते समय। आज जो बड़े-बड़े रिसर्च हो रहे हैं वो स्लीप को लेकर के हो रहे हैं कि क्या पता अगर बच्चा सही तरीके से सो जाए तो उसको ये पागलपन ठीक हो जाए। दवाइयाँ दे दे के भी बच्चे ठीक नहीं हो रहे हैं। ये मेरे लिए, मैं एमबीबीएस डॉक्टर हूँ, मैंने साइकेट्री के ऊपर पूरी किताब पढ़ के एग्जाम पास किया है, मुझे नहीं याद था कि स्लीप के बारे में कहीं मेंशन हो इस तरह की चीज़ें, मतलब इतना सीरियसली उसमें नहीं बताया गया।
था ही नहीं मेंशन।
ये सब बहुत डेडिकेटेड स्टडी है, कोई स्लीप स्पेशलिस्ट होगा, न्यूरोलॉजिस्ट होगा स्लीप का, तो ही बताएगा। इसलिए बच्चों, कैफीन जहर की तरह है, अगर जान नहीं जा रही है तो उसको मत पियो। और दूसरा, अपनी एनआरईएम स्लीप को और आरईएम स्लीप को दोनों को अच्छे प्रोपोर्शन में लो। ये अमृत है, ये दवा है। ठीक है, thank you.